प्रेश देवगन जो कि अपनी आखे और अपनी एक्टिंग की वज़स से जाने जाते हैं दोस्तों आपको बता दें कि अजय देवगन के फैंस के लिए एक बहुत ही अच्छी खुशकबरी सामने आई है आपको बता दें कि जैसा कि कल ये अफिशली अनांस हो चुका था कि अजय देवगन आर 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 के पार्ट बन चुके हैं ये दोस्तों एसेस राजा मौली के डायक्शन में बन रही आर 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 जिसके अंदर आपको राम चरन और चुनियर एंटियार के साथ में आलिया भट भी नजर आने वाली है और साथी साथ अजय देवगन का तड़का भी अब इसमें लग चुका है तो दोस्तों आपको बता दें कि अज़द देवगन ने 2019 और 2020 में सबसे ज़ादा कमाई करने का टैग अब अपने नाम कर लिया है जूर्च आपको बता दें कि ये फिल्में जो कि अब अज़द देवगन करने जा रहे हैं वो 1000-1000 करोड की फिल्म में होने वाली है पहली फिल्म जो की 2019 में आने वाली है जो की 1000 करोड तक जानी की शमतर रखती है वो है तानाजी दा अंसंग वार्यर जो की ये बहुत ही मेगा प्रोजेक्ट है जो की अज़न देवकन बहुत टाइम से करते आ रहे हैं और ये उनका सपना भी है तो इसमें वो कोई भी कॉंप्रमाइस नहीं कर रहे है आपको बता दें कि इसका बजट भी 2500 करोड से ज़्याद का रखा गया है और साथ इसाथ ये फिल्म 3D में रिलीस की जाएगी और आपको बता दें कि इसके अंदर VFX भी काफी ज़्यादा धमाकेदार होंगे तो वहीं पर ऐसा माना जा रहा है कि ये फिल्म लगबग 1000 करोड का कलेक्शन ज़रूर करने वाली है और फिर वहीं पर अगर हम बात करें 2020 में आने वाली फिल्म RRR की जोकि SS Raja Molly के डायरेक्शन में बन रही है तो वह तो नाम से ही 1000 करोडी पार है क्योंकि उससे पहले बाहु बली और बाहु बली 2 जैसी फिल्म में SS Raja Molly के डायरेक्शन में बन चुकी है और SS Raja Molly पूरे डायरेक्टर में से अवल नंबर के डायरेक्टर माने जाते हैं तो वहीं पर अब अजदेवकन का नाम भी इसमें चुट चुका है तो अब्यूसली बात है कि इसके अंदर बॉली वुट से भी काफी जादा अच्छा कलेक्शन उनको मिलने वाला है जो कि साउथ की फिल्मों को नौर्ट से कम ही कलेक्शन देखने को मिलता है और अब ये रिकॉर्ड शायर तूटने वाला है क्योंकि इसके अंदर अजदेवकन का नाम और आलिया भट का नाम जुड़ चुका है तो दोस्तों ये फिल्म भी हजार करोड से जादा की मानी जा रही है और ऐसे में साल 2019 और 2020 का अगर जोड़ा चाहे तो अजदेवकन दो हजार करोड से जादा की फिल्म देने वाले हैं तो दोस्तों आप लोग इसके लिए कितने एक्साइड़ हो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए और सब्सक्राइब कीजिए बॉलिवूड जंक्शन को ताकि आपको मिले बॉलिवूड के अरखबर सबसे पहले